हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं quant large and mid cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें quant large and mid cap fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। Quant large and mid cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि large and mid cap category के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो दिया है बासठ पॉइंट तीन दो परसेंट का, तीन साल का रिटर्न है बत्तीस पॉइंट छः दो परसेंट का, पाँच साल का रिटर्न है बत्तीस पॉइंट पाँच आठ परसेंट का और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है इक्कीस पॉइंट छः जीरो परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर इस तरीके का म्यूचुअल फंड रिव्यू देखना आपको पसंद है तो एक हमारा मेन चैनल है जो कि अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो एक बार इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। इसमें मैंने काफी अच्छी अच्छी म्यूचुअल फंड रिव्यू का वीडियो अपलोड करके रखा है। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है एक सौ इकचालीस रुपया बीस पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये five star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप एक हज़ार रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है पैंतीस सौ बहत्तर करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता, और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करेंगे तो आपको क्या रिटर्न मिलेगा। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना INVESTMENT स्टार्ट नहीं किया है और स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करते हैं तो आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा।
अगर आप इस mutual fund के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता पचहत्तर हज़ार तीन सौ अठहत्तर रुपया, यानी कि एक साल में आपको एस I P के थ्रू पच्चीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता दो लाख छिहत्तर हज़ार तीन सौ उन्नीस रुपया, यानी कि तीन साल में एस I P के थ्रू आपको तिरपन परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर बात करें पाँच साल का तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता छः लाख छब्बीस हज़ार संतावन रुपया, यानी कि पाँच साल में आपको एस I P के थ्रू एक सौ आठ परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। अब बात करते हैं कि अगर आप इस mutual fund में एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो आपको क्या रिटर्न मिलता। तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख बासठ हजार तीन सौ बीस रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख तैंतीस हजार दो सौ तिरपन रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया चार लाख नौ हजार छः सौ अट्ठाईस रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल बत्तीस स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड एनर्जी क्षेत्र, H D F C bank limited financial, Samvardhana Motherson international limited automobile, Aurobindo pharma limited health care, container corporation of India limited service, Adani power limited energy, Jio financial service limited financial, Sun TV network limited service, Aditya Birla fashion and retail limited service, Hindustan Unilever limited consumer staples के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे है चौरानवे पॉइंट सात, डेप्ट पे है छः परसेंट और कैश पे है माइनस जीरो पॉइंट छः परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन को अगर देखिए तो फाइनेंशियल पे है बीस परसेंट, एनर्जी पे सत्रह पॉइंट दो, सर्विस पे पंद्रह पॉइंट छः, मेटल एंड माइनिंग नौ पॉइंट तीन, हेल्थ केयर पे नौ पॉइंट दो, कंज्यूमर स्टेप्स पे आठ पॉइंट आठ, अदर्स पे सात पॉइंट सात, ऑटोमोबाइल पे सात पॉइंट तीन और केमिकल्स पे है पाँच पॉइंट दो परसेंट। यानी कि अगर आप quant large and mid cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। और यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देंगे कि जो quant large and mid cap fund को आगे कौन ले जा सकता है, तो आगे उनको ले जा सकता है इसकी स्टॉक होल्डिंग, इसका स्टॉक का परफॉर्मेंस। तो उस स्टॉक में हम लोग अगर इक्विटी सेक्टर एलोकेशन देखें तो आज के डेट में फाइनेंशियल सेक्टर काफ़ी अच्छा कर रहा है, एनर्जी सेक्टर काफ़ी अच्छा कर रहा है, metal and mining, health care, automobile, तो इतने सेक्टर जो सेक्टर है ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। और जो सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है आज के डेट में वो फाइनेंशियल और एनर्जी सेक्टर है। और यहाँ पे देखेंगे तो मेजर जो है इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन वो फाइनेंशियल और एनर्जी पे ही है। तो इसीलिए ये जो quant large and mid cap fund है ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और अगर इसी तरीके का सेम इसकी स्टॉक होल्डिंग रही, चेंज नहीं हुआ, तो ये mutual funds के आगे जाने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है।
तो यहाँ से जो है ये 50 परसेंट तो ये पास हो चुका है INVESTMENT के लिए और हम लोग 50 परसेंट देखेंगे रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर अभी थोड़ी देर में, अगर उसमें भी ये पास हो जाता है तो फिर हम लोग quant large and mid cap fund के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसकी स्टॉक होल्डिंग तो काफ़ी अच्छा है, इससे ये पास हो चुका है। इनकी एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो पैंतीस पॉइंट तीन पाँच और पीबी रेशियो चार पर। अगर आप quant large and mid cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम फर्स्ट टाइम आपको पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर सेकंड टाइम भी आप लमसम करना चाहते हैं तो सेकंड टाइम आप एक हज़ार का लमसम कर सकते हैं। अगर आप इसके अंदर एसआईपी करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम एसआईपी आपको एक हज़ार रुपये का करना होगा। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और 50 परसेंट क्राइटेरिया हम लोग यहीं से देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ जानते हैं quant large and mid cap fund का फंड रिटर्न, जो कि एक साल में बासठ पॉइंट तीन, तीन साल में बत्तीस पॉइंट छः, पाँच साल में बत्तीस पॉइंट छः और एनुअल है इक्कीस पॉइंट छः का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है, यानी कि equity large and mid cap fund का एक साल में पैंतालीस पॉइंट नौ, तीन साल में बाईस और पाँच साल में चौबीस परसेंट का है। तो यहाँ से देखेंगे ये mutual fund एक साल, तीन साल या फिर पाँच साल हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज रिटर्न को बीट करके आपको ज़्यादा रिटर्न दिया है। और रिटर्न रैंक की भी कैटेगरी पे देखेंगे, चाहे एक साल से लेकर के तीन साल या फिर पाँच साल, हमेशा top one large and mid cap mutual fund बना हुआ है। यानी कि यहाँ से भी ये 50 परसेंट अपना क्राइटेरिया पास हो चुका है। यानी कि आज के डेट में अगर आप एक large and mid cap mutual fund देखना चाह रहे हैं तो सबसे बेस्ट है quant mid cap fund. तो आप इसके अंदर अपना INVESTMENT कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। इनकी एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो इसका एक्सपेंस रेशियो जीरो पॉइंट छः एक परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा पंद्रह दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको बीस परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हजार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपको बीस परसेंट पेमेंट करना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे टैक्स आपको साढ़े बारह परसेंट टैक्स पेमेंट करना है। अगर कोई इन्वेस्टर एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालता है और एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हजार का रिटर्न नहीं बनता है तो फिर उनको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट नहीं करना होगा। इनके fund house and investment objects की बात करते हैं तो quant mutual fund total asset पे इंडिया पे नंबर चौंतीस पर रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नब्बे हजार छह सौ पच्चीस करोड़ का।
Quant large and mid cap fund direct growth ये एक इक्विटी mutual fund है जो कि लॉन्च किया गया है quant mutual fund की तरफ से। संजीव शर्मा अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है और ये जो फंड मैनेजर है संजीव शर्मा, ये क्वांट मिड कैप को भी ये मैनेज कर रहा है और quant large and mid cap fund को भी यही मैनेज कर रहा है। इसलिए quant mid cap fund भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और quant large and mid cap fund भी काफी अच्छा परफॉर्म दे रहा है। यानी कि कहीं ना कहीं संजीव शर्मा वेल एक्सपीरियंस्ड है फाइनेंशियल कंडीशन पे। इसके असिस्ट अंडर मैनेजमेंट की बात करें तो इसका आज के डेट में असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नब्बे हजार छह सौ छब्बीस करोड़ का और लेटेस्ट में भी एक सौ इकतालीस रुपया बीस पैसा। Quant large and mid cap fund direct growth ये एक काफी हाई रिस्क mutual fund है। इसमें मिनिमम एस I P amount एक हजार रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हजार रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा पंद्रह दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड यहाँ पे देना होगा। और अगर इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty large mid cap 250 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया quant large and mid cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।